जो रिवसा शेहस्ची में उपास्तित हैं और दिनिश वर्मा जी है कि एक महला फिसल कर गिरी है अपने घर पे गिरी है जिसको गंभीर अवस्था में रिवसा शेहस्ची लाया गया है उसके पजनों के दोरा उसके हालाब कैसे हैं रक्सर अब घर्पे जी फिसल के गीत हागा है हमात हैं जख्मी महला के फृत्र स्डी क्या नाम का कैसे ये जख्मी हुई है कि यह क्वासा के हुए पानी फिसल पानी भरा है कि यह अच्छा एपकी माह है कि के नाम है इनका मदरानी मदरानी और आप इनके पती का राजा राम सरगी है सरगी राजा राम अच्छा थानार यह जगी गटना है कि अच्छा अच्छा कर दो कि अच्छा है कि अच्छा अच्छा कर दो है कि अच्छा कर कि में कुछ रहे है कि मुझा दिवाज है ये घटना 31 सिथम्बर 2019 दिन ड्रिगवार की है दो पहार दिन धले करीब चार तीन बज़े की और ये हासा आंगन में फिसलने से महला जख्मी हुई है मधुरानी उमर लगभाग शाठ वर्स होगी जैसा कि बताया गया है कि ये हासा आ रेवसा थरंचित के ग्राम बभनेवा गाउं का है और ये मधुरानी है सरगी पतमी जाजाराम और ये अचानक मौसम खराब होने से आंगन में किशी कार्बस निकली थी और अचानक इनका पड्रिशल जाने से ये गंभी रूप से जख्म जख्ट में इनको रहुसा से चिलाया गया है जहांपर द्रेश भर्मा के द्वरा देखा गया है और परात्मी को प्चार किया जा रहा है लेकिन में बात करेंगे ड्र निके कि इन जखनी के हालाप कैसे हैं मदरानी के और क्या इस्थती है जो बदाया गया है कि इनका पैर में काफी चोट हाथ में आई है इस वजे से और ये तश्मीर देख भी सकते हैं अब लोग और इनकी बहु भी यहां शाथ में तीमारदार हैं उनके पुत्र भी उपस्थत हैं परजन जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि ये बुजर्ग महला है और रियोसा थानाच शेट के गराम बंवनेवा की निवासी हैं और ये मौसम खराब होने से आंगल में फिशल कर गिरी हैं जिससे कि गंभी में से जखनी हो गई हैं और इनको रियोसा सेशी परजनों के द कि कैसे क्या हुआ है लेकिन ये जो चर्चा का भी से है और जो बताया जा रहा है ये आंगल में फिशल कर गिरी हैं और मौसम खराम होने की वज़े से हाथा हुआ है